नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Recently University of Paris के कुछ साइंटिस्ट ने एक स्टडी कंडक्ट कराया। इस स्टडी के थ्रू इन्होंने बोला है कि करीब 2 billion years ago planet MARS में OCEANS हुआ करते थे। तो आज इस वीडियो में हम इनके क्या-क्या सपोर्टिव पॉइंट्स है वो डिस्कस करेंगे, साथ-साथ में प्लैनेट MARS के बारे में कुछ बेसिक फैक्ट्स भी डिस्कस करेंगे। शुरुआत करते हैं दोस्तों। देखिए, साइंटिस्ट ने कुछ एंशिएंट shorelines ऑब्जर्व किया जिससे ये पता चलता है एक large standing body of liquid water तो था MARS में, पर कोई इरोशनल एक्टिविटी उन्हें नहीं देखने को मिला in the form of rivers और वैलीज। मतलब देखिए, कोई रिवर्स वैलीज ये सब नहीं थे, पर एक large standing body of liquid water तो था जो हो सकता है OCEANS होगा। इसके अलावा इन्होंने कुछ रॉक डिपॉजिट्स भी ऑब्जर्व किए जो Tsunamis की वजह से आया होगा। अब देखिए, बात यह है दोस्तों, MARS का जो एवरेज टेम्परेचर है वो 0 डिग्री सेल्सियस से काफी नीचे है। इस वजह से अगर लिक्विड वाटर होता भी होगा ना MARS में, तो वो फ्रोजन स्टेट में होगा, बेसिकली आइस के रूप में होगा। अब अगर आइस होगा तो Tsunami होने का चांसेस कम है ना, पर Tsunamis का कुछ इंडिकेशंस भी मिला है। तो इसका मतलब यह है OCEANS जो है वो कंप्लीटली फ्रोजन नहीं था। देखिए दोस्तों, लिक्विड ओशन का प्रेजेंस तभी पॉसिबल है अगर वाटर का टेम्परेचर फ्रीजिंग पॉइंट से ऊपर है, दैट इज 4.5 डिग्री सेल्सियस से ऊपर। अब आप पूछोगे वाटर का तो फ्रीजिंग पॉइंट 0 डिग्री सेल्सियस है, पर देखिए वाटर का सबसे ज्यादा डेंसिटी करीब 4.5 डिग्री सेल्सियस के आसपास है। तो इस टेम्परेचर से ऊपर अगर ओशन होगा तभी वो लिक्विड स्टेट में हो सकता है। तो दोस्तों साइंटिस्ट ये कहते हैं ये जो कंडीशन है MARS में 3.4 टू 3 बिलियन ईयर्स अगो होता होगा, जिस पीरियड को लेट हेस्पेरियन पीरियड बोलते हैं MARS जियोलॉजिकल हिस्ट्री में। वैसे दोस्तों 2016 में एक रिव्यू हुआ था एंशिएंट क्लाइमेट ऑफ MARS के बारे में। उस रिव्यू में यह बोला गया लो सोलर रेडिएशन की वजह से MARS में एक ओशन होने का चांसेस बहुत कम है। पर 2021 में जो स्टडी हुआ था उन्होंने बोला planet had a warming mechanism capable of harbouring lakes and rivers. मतलब प्लैनेट के अंदर एक वार्मिंग मैकेनिज्म था, मतलब टेम्परेचर को इंक्रीज करने का एक मैकेनिज्म था, उस वजह से लेक्स एंड रिवर्स होने का चांसेस भी है करके 2021 स्टडी में बोला। अब ये वार्मिंग मैकेनिज्म का मतलब क्या होता है दोस्तों, जैसे कि अर्थ में होता है, देखिए अर्थ गर्म होता है सोलर रेडिएशन की वजह से। सोलर रेडिएशन के अलावा भी अर्थ के अंदर ऐसे मैकेनिज्म्स हैं जिससे अर्थ वार्म हो जाता है, जैसे ओशियानिक करंट्स की वजह से टेम्परेचर इंक्रीज होता है ना, आपने पढ़ा होगा ज्योग्राफी में, और ग्लोबल वार्मिंग की वजह से टेम्परेचर इंक्रीज होता है, जो रेडिएशन होता है उसी को ट्रैप करते हैं ना ग्रीन हाउस गैसेस, तो उस वजह से भी वार्म होता है। तो इसी तरह का कंडीशंस MARS में भी होता था करके 2021 स्टडी ने बोला। अब 2022 में अभी जो स्टडी हुआ है by the University of Paris, इन्होंने ये कैसे कंडक्ट किया, इन्होंने पास्ट क्लाइमेट ऑफ MARS को रिकंस्ट्रक्ट किया, एक 3 डायमेंशनल मॉडल क्रिएट किया।
अब इस मॉडल में MARS is capable of estimating the interaction between atmosphere and ocean circulation as well as surface water. मतलब देखिए एक प्लैनेट के अंदर क्या-क्या मैकेनिज्म्स हो सकता है, बेसिकली वार्मिंग मैकेनिज्म्स हो सकता है, वो सबको उन्होंने रिक्रिएट किया। और इन्होंने एक और फैक्ट को अकाउंट किया that the sun's brightness was 79% of what it is today. देखिए ये 2 बिलियन 3 बिलियन ईयर्स एगो वाली क्लाइमेट को रिक्रिएट कर रहा है, तो तब सन का जो रेडिएशन है अभी जितना है उसका केवल 79% था, उस कंडीशन को भी इन्होंने अकाउंट किया। फिर ग्लेशियल फ्लक्स, इसका मतलब क्या होता है, the run off of glacial melt to the ocean was considered as well. देखिए ग्लेशियल फ्लक्स जो होता है ना, मतलब ज्यादा गर्म होने की वजह से ग्लेशियर्स मेल्ट होके ओशन में आता है, उस कंडीशन को भी इन्होंने अकाउंट किया है। अब दोस्तों स्टडी के हिसाब से MARS का नॉर्थर्न हेमिस्फीयर में टेम्परेचर ज्यादा था कंपेयर टू सदर्न हेमिस्फीयर। तो नॉर्थर्न हेमिस्फीयर में OCEANS होने का चांसेस था पर सदर्न हेमिस्फीयर में नहीं। स्टडी के हिसाब से नॉर्थर्न OCEANS का जो सी सरफेस टेम्परेचर करीब 7 डिग्री सेल्सियस था। 7 डिग्री सेल्सियस मतलब वाटर का फ्रीजिंग पॉइंट से ऊपर है, तो इस डिग्री सेल्सियस में OCEANS लिक्विड स्टेट में होने का चांसेस है, पर सदर्न हेमिस्फीयर में OCEANS रहता तो भी वो फ्रोजन स्टेट में रहा होगा। नाउ नॉर्थर्न हेमिस्फीयर में ओशन का प्रेजेंस को सपोर्ट करने के लिए साइंटिस्ट कुछ जस्टिफिकेशंस दिया हुआ है। सबसे पहला, ocean remains above the freezing point because of its low altitude. देखिए कोई भी प्लैनेट का जब आप एवरेज टेम्परेचर काउंट करते हो, वो एवरेज टेम्परेचर मतलब पूरा प्लैनेट का एवरेज टेम्परेचर है ना। मान लीजिए उस प्लैनेट में OCEANS है, अब OCEANS का जो सरफेस टेम्परेचर होगा ना वो एवरेज टेम्परेचर से हमेशा थोड़ा सा ज्यादा रहेगा। क्यों? क्योंकि OCEANS हमेशा सबसे लो ऑल्टीट्यूड में रहते हैं, जिसे आप सी लेवल बोलते हो, है कि नहीं? नाउ आपको यह भी बात पता होगा, जैसे ऑल्टीट्यूड इंक्रीज होता है तब टेम्परेचर क्या होता है, डिक्रीज होता है, जिसे आप लैप्स रेट बोलते हो। नाउ सी लेवल में जो टेम्परेचर रहता होगा उसे ज्यादा ही होगा ना, उसे ऊपर वाला ऑल्टीट्यूड का। सी लेवल सबसे लो ऑल्टीट्यूड में है, तो कंपैरेटिवली उस प्लैनेट का सबसे ज्यादा टेम्परेचर रहता होगा सरफेस लेवल में, बेसिकली सी लेवल में। समझ गए आप? सो, ये एक चांस है, अगर MARS का एवरेज टेम्परेचर 0 डिग्री सेल्सियस भी है तभी सी सरफेस का जो टेम्परेचर है वो उससे ज्यादा होने का चांस है। मेरा कहने का मतलब है वाटर का फ्रीजिंग पॉइंट से ज्यादा होने का चांस है। तो this is number 1 justification. अगला फैक्टर है ocean circulation that transports heat. ये बात तो आपको पता है दोस्तों, OCEANS रहने से, ओशन के अंदर ओशियानिक करंट्स रहने से हीट का ट्रांसपोर्टेशन होता है, तो ये भी एक कारण है गर्म रहने का। Another reason for above freezing point temperatures lies in the chemical composition of the atmosphere. अब बात किया जा रहा है MARS का एटमॉस्फेयर के बारे में। देखिए आप सबको शायद पता होगा MARS का एटमॉस्फेयर में सबसे ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड है। कार्बन डाइऑक्साइड के अलावा 10% हाइड्रोजन गैस भी है। तो ये सब की वजह से एक ग्रीन हाउस इफेक्ट का चांसेस है। जैसे कि हमारे अर्थ में क्या होता है दोस्तों, ग्रीन हाउस गैसेस के प्रेजेंस की वजह से अर्थ को गर्म रखते हैं, नहीं तो क्या होगा, जितना सोलर रेडिएशन है वो रात को पूरा वापस चला जाएगा। अब ये जो ग्रीन हाउस गैस इफेक्ट की वजह से हमारा एटमॉस्फेयर में या फिर सरफेस में टेम्परेचर मेंटेन होता है। अब ये जो ग्रीन हाउस इफेक्ट है ये MARS में भी तो होगा, तो इस वजह से सरफेस एरिया गर्म रहने का चांस है, मतलब MARS का जो एवरेज टेम्परेचर है उससे थोड़ा सा गर्म रहने का चांस है surface area. Now finally it was found that 60% evaporation in the ocean water is pretty much balanced by precipitation. आप देखिए, मतलब ओशन से जितना पानी इवापोरेट होता है ना उसका 60% वापस आ जाता है प्रेसिपिटेशन से, मतलब बारिश से। And there is also significant glacier return flow from the cold highlands where precipitation occurs largely in the form of snow back to ocean. देखिए ग्लेशियर से भी काफी सारे पानी OCEANS में पहुंचता था। तो ये सारे रीजंस बोला जा रहा है दोस्तों OCEANS के प्रेजेंस का। तो कुल मिलाकर आपको क्या समझ में आया? मैंने आपको दो जस्टिफिकेशन दिया, एक तो MARS का जो सी सरफेस टेम्परेचर फ्रीजिंग पॉइंट से ज्यादा क्यों था, दूसरा ओशन में पानी कहां से पहुंचता था। दोनों जस्टिफिकेशन आपको मिल गया। तो दोस्तों फाइनली अब एक सवाल उठता है, अगर 2 बिलियन ईयर्स एगो MARS में OCEANS था तो अब ये पूरा पानी कहां चला गया? इसके लिए भी साइंटिस्ट का एक जस्टिफिकेशन है दोस्तों, there is the possibility of breakdown of water molecules. हो सकता है अलग-अलग कंडीशंस की वजह से पानी पूरा ब्रेकडाउन हुआ होगा हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन में और धीरे-धीरे स्पेस में इजेक्ट हुआ होगा। Additionally, it has been proposed by 2021 study that ancient Martian water is either present as ice under the surface. हो सकता है ये जो ancient Martian water है ना, ये सरफेस के नीचे प्रेजेंट होगा as ice, या फिर इसे rock and mineral forming processes में कंज्यूम किया होगा। ठीक है, इसका मतलब यह है MARS का जो क्रस्ट होगा वो काफी हाइड्रेटेड होगा, पानी का प्रेजेंस होगा सरफेस के नीचे। फाइनली दोस्तों some facts about MARS. MARS सन से फोर्थ प्लैनेट है, ये डस्टी कोल्ड डेजर्ट वर्ल्ड है, एक वेरी थिन एटमॉस्फेयर है। MARS एक डायनामिक प्लैनेट है जहां सीजन्स होता है, पोलर आइस कैप्स है, कैनियंस है, एक्सटिंक्ट वोल्केनोस है। एंड MARS सोलर सिस्टम का मोस्ट एक्सप्लोर्ड बॉडी है दोस्तों। And it is the only planet where we have sent rovers to roam the alien landscape. देखिए हमने अभी तक रोवर्स भेजा है ओनली MARS में, मतलब नासा का रोवर है, चाइना का रोवर है, उसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। NASA has currently 2 rovers, कौन कौन सा? क्यूरियोसिटी एंड परसेवरेंस, और एक लैंडर है इनसाइट, और एक हेलीकॉप्टर है इंजेन्युइटी जो सरफेस ऑफ MARS को एक्सप्लोर कर रहा है। Perseverance rover largest most advanced rover है नासा का, जो नासा ने दूसरा एक दुनिया में भेजा है। ये फरवरी 18 2021 को टचडाउन किया था MARS में, after a 203 day journey traversing 293 million miles. तो देखिए दोस्तों, परसेवरेंस रोवर को अर्थ से MARS पहुंचने में 203 दिन लगे और 472 मिलियन किलोमीटर्स ट्रैवल किए। Now Ingenuity helicopter rode to MARS attach to the belly of Perseverance. वैसे परसेवरेंस में अटैच किया गया था इंजेन्युइटी हेलीकॉप्टर को। इसके बाद United Arab Emirates Hope orbiter भेजा था जो फरवरी 9 2021 में पहुंचे थे MARS के ऑर्बिट में। फिर चाइना का Tianwen 1 mission arrived on February 10 2021 One and Tianwen one mission के साथ एक ऑर्बिटर है, लैंडर है, रोवर भी है। एंड यूरोप और इंडिया MARS के ऑर्बिट में अपना स्पेसक्राफ्ट भेजा है, ये बात आपको पता ही होगा। एंड मई 2021 में चाइना सेकेंड नेशन बना to ever land successfully on Mars when its Zhurong Mars rover touch down. तो देखिए अभी तक दो ही कंट्री MARS में टच डाउन किया है, एक United States of America, second है चाइना। इसके अलावा an international fleet of 8 orbiters is studying the red planet from above including 3 NASA orbiters. देखिए कई सारे ऑर्बिटर्स है, मतलब MARS प्लैनेट को ऑर्बिट करके रेड प्लैनेट के बारे में स्टडी कर रहे हैं, like 2001 Mars Odyssey, Mars Reconnaissance Orbiter and Maven. तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। अगर आपको इस लेक्चर से रिगार्डिंग कुछ भी डाउट्स है आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, जेन्युइन डाउट्स का जवाब मैं देने की कोशिश करूंगा। Thank you for watching, bye bye, have a nice.